दोस्तों मेरे वीडियो पर copyright strike आ गया, क्या करूं क्या करूं, एक काम करता हूं वीडियो डिलीट कर देता हूं। अरे रुको रुको दोस्तों, आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि जो copyright strike आया है अगर आप वीडियो डिलीट कर देंगे तो आपको कैसे पता चलेगा जो copyright strike आया है तो वो किस वीडियो पर आया है और किस वजह से आया है, और copyright strike आया है कि वो copyright strike सही है कि नहीं है। आपने सिर्फ देखा copyright strike आ गया और आपने वीडियो डिलीट कर दिया, तो आपको कुछ पता ही नहीं चलेगा कि कॉपीराइट आया क्यों और किस लिए आया, किस जगह पर आया, आपने क्या यूज किया, कौन सा कॉपीराइट कंटेंट यूज किया। तो ये सारी बातें आपको जब पता ही नहीं चलेंगी तो आप अगले बार उसके लिए आप कैसे सही काम करेंगे और कैसे आप अगली बार से जो वीडियो बनाएंगे उसमें ध्यान देंगे, या जो भी आप कॉपीराइट फोटो या वीडियो यूज कर रहे हैं तो आपको पता ही नहीं होगा जो आपने कंटेंट यूज किया है वो कॉपीराइट था कौन सा और कौन सा नहीं था। तो फ्रेंड आपको वीडियो तब तक डिलीट नहीं करना है जब तक आपको पता ना चल जाए कॉपीराइट किस वजह से आया और किस वीडियो पर आया। तो आपका जो कॉपीराइट आया वो किस जगह पे आया है, टाइमिंग क्या है, वहाँ पर आपने कौन सा कंटेंट यूज कर लिया या कहीं फोटो या वीडियो जो भी कुछ यूज किया है तो आपको पता चल जाएगा, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो में काफ़ी हेल्प मिलेगी और आपको समझ में आएगा। इसके लिए आप अगले टाइम से गलती नहीं करेंगे। तो ये सब सारी चीज़ें समझने के लिए आपको इस चीज़ पे ध्यान देना है और ये चीज़ कभी गलती नहीं करनी। जब भी आपका copyright strike आता है तो आपको पहले उस कॉपीराइट को समझना है कि आपको कॉपीराइट आया क्यों। अगर आया भी है तो ऐसा नहीं कि आप वीडियो डिलीट करेंगे और कॉपीराइट आपका हट जाएगा और आप पर कोई क्लेम नहीं रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपका कॉपीराइट आता है, आप अचानक वीडियो डिलीट कर देते हैं तो उससे ये फ़र्क पड़ता है कि उन्हें लगता है कि आप हमेशा कॉपीराइट जो भी कंटेंट है यूज करते हैं, इसी वजह से आपने डिलीट कर दिया क्योंकि आप कॉपीराइट ही यूज कर रहे हैं। तो इससे आपसे क्या होगा, कि जो आपका चैनल है वो टर्मिनेट हो जाएगा और आप आगे कभी मोनेटाइज नहीं करा पाएंगे। और चैनल टर्मिनेट होने का मतलब आपका बिल्कुल बंद कर दिया जाएगा यूट्यूब की तरफ से। आप उस पर ना कुछ वीडियो डाल सकते हैं ना कुछ, सिर्फ आप नॉर्मली भी यूज नहीं कर पाएंगे उसे। ठीक है फ्रेंड, तो इस तरह से आपको कोई गलती नहीं करनी है, आपको पहले कंटेंट समझना है। अगर कॉपीराइट आया भी है तो आपको पहले देखना है, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कॉपीराइट इलीगल है तो आप उसके अनुसार कुछ यहाँ पर एक्शन ले सकते हैं, या आपने कॉपीराइट कोई कंटेंट यूज किया है तो आप उसके लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। रिक्वेस्ट के लिए बात करूँ तो जैसे कि आप मेल कर सकते हैं, तो मेल के जरिए आपको कुछ टाइम मिल जाएगा, उतने दिनों में वो चाहें तो उसे हटा सकते हैं। तो आपकी अगर रिक्वेस्ट करेंगे तो ये सब चीज़ें संभव हो सकती हैं। लेकिन आपने कंटेंट पूरा ही कॉपीराइट का यूज किया है तो वहाँ पर कुछ चांस हो जाते हैं जो कि आपकी रिक्वेस्ट शायद एक्सेप्ट ना हो। लेकिन आपको ये चीज़ एकदम नहीं करनी है, वीडियो डिलीट नहीं करना है, पहले आपको रिक्वेस्ट करनी है। थोड़ा टाइम लग सकता है, 1 2 3 या हफ्ता भर, ठीक है। तो उसके लिए अगर आपको नहीं पता ये सारा प्रोसेस कैसे करते हैं तो इसके लिए आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा चैनल पर। अगर आपको नहीं पता है तो आप I card में भी देख सकते हैं, उसका लिंक मिल जाएगा। तो आप इसी वीडियो को देखकर आप समझ सकते हैं कि मेल कैसे कर सकते हैं। आप जो वीडियो में आपका कॉपीराइट आया है, आपका जिस टाइम पर आया है copyright strike, जो भी टाइम है, तो वहाँ से आप उसे ट्रिम भी कर सकते हैं, हटा भी सकते हैं अगर आप वीडियो डिलीट नहीं करेंगे तब, ठीक है। अगर वीडियो डिलीट कर देंगे तो ये चीज़ें नहीं कर पाएंगे आप। तो ये चीज़ें सब कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, आपको वीडियो तब हटाना है जब कॉपीराइट के लिए आपको कुछ वहाँ पर रिप्लाई आएगा। अगर आपने जैसे कि वहाँ पर मेल कर दिया है तो वहाँ से रिप्लाई आया कि आपको copyright strike नहीं हटाए और आपको इसके लिए आपका वीडियो रिमूव करना पड़ेगा, तब आप कर सकते हैं। लेकिन आप डायरेक्ट करेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये आज चैनल जो है यहाँ पर कॉपीराइट कंटेंट ही यूज़ किया जाता है। तो इन चीज़ों को बहुत ध्यान देना होता है। अब जो मैं बात करूँ वीडियो और फोटोज़ की, तो आपको नहीं पता है कि जो वीडियो और फोटो होते हैं वो कौन से यूज करने चाहिए, जो म्यूजिक यूज कर रहे हैं वो कौन सा यूज करना चाहिए जिसकी वजह से copyright strike नहीं आए। आपने क्या करते हैं, डायरेक्ट जो फोटो चाहिए होता है गूगल सर्च मारा, कॉपी पेस्ट किया, लगाया, वीडियो में एडिट किया और वीडियो डाल दिया यूट्यूब पर। तो ऐसा कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पर जो भी आपका कंटेंट है उस पर आप जो भी फोटो वीडियो म्यूजिक जो भी यूज कर रहे हैं तो वो हमेशा कॉपीराइट फ्री होना चाहिए। तो आपको नहीं पता है copyright free photo video music क्या होता है, तो आपको इससे रिलेटेड मेरे बहुत सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे जहाँ पर आप वीडियो या फोटो वगैरह देख सकते हैं। इसका I card में भी आपको लिंक मिल जाएगा। और आपके लिए मैं एक वीडियो लाने वाला हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप वीडियो और कॉपीराइट फ़ोटो कैसे अच्छे से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए मैं कुछ और टिप्स बताऊंगा और भी मेरे वीडियो हैं वो देख सकते हैं आप। तो फ्रेंड, यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की बातों का ध्यान रखना पड़ता है। जब भी आपका copyright strike आएगा आप डायरेक्ट डिलीट नहीं करेंगे अपने वीडियो को, आपको पहले समझना है इन सारी चीज़ों को जैसे मैंने आपको बताया। तो ये चीज़ें जब आप फॉलो करेंगे तो इससे आपका चैनल यहाँ पर सेफ भी रहेगा और आप अपने चैनल पर ग्रोथ भी कर पाएंगे और आपका जो यहाँ पर सब्सक्राइब व्यू जो भी आप चाहते हैं ग्रोथ करना चाहते हैं या जो आपका रिवेंज है जो आप अपने चैनल के ज़रिए लेते हैं तो वो सारी चीज़ें संभव हो पाएंगी। लेकिन आप इस तरह से करेंगे, कॉपीराइट आया डिलीट कर दिया, तो ये सारी चीज़ों से आपके चैनल पर बहुत फ़र्क पड़ता है और इससे आपके चैनल की ग्रोथ कम हो पाती है। तो चलिए फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो वीडियो को हमारे लाइक कर लीजिए। अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया तो नीचे लाल कलर का बटन दिया गया है उसे दबाकर Subscribe कर लीजिए और आप कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है समझने में। और ये वीडियो आप अपने दोस्तों में जो Share कीजिएगा, उन्हें भी अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है जो यूट्यूब पर वीडियो डालते हैं तो उन्हें भी यहाँ पर मदद मिलेगी। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, जय हिंद।